नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बसंद पंचमी माग महिने की सुक्ल पॉक्ष की पंचमी तिथी को मनाई जाती है और इस बार 2021 में 16 फरवरी मंगलवार के दिन मनाई जाएगी अब बसंद पंचमी के दिन मास सुरस्वती की पूजा की जाती है और मास सुरस्वती का आसि ग्यान के लिए वाक पटुता के लिए यानि वानी की ताकत के लिए मासरोसती की पूजा अराध्ना की जाती है चुकि बसंद पंचमी बसंद रितु में मनाई जाती है और बसंद रितु प्रेम का रितु है हर्स उल्लास का रितु है और इस समय इस दिन प्रेम दोस्ती के लिए भी अच्छा इस दिन को माना जाता है चुकि मा सरस्वती के साथ कामदेब और रती की भी पूजा करती है कि जाती है ताकि प्रेम में सफलता मिलती रहे और सच्चा प्यार भी मिलता है दामपत्य जीवन में प्रेम बढ़ाता है ये समय वैसे दामपत्य जीवन लंबा और सुख में होता है अगर इस दिन आप स्री हरी बिश्नु मालक्षमी की भी पूजा करें तो बसंद पंचमी के दिन कुछ खास प्रयोग किये जाते हैं जिन से आपको इस पूजा का लाव मिलता है क्योंकि बसंद पंचमी के दिन खास उपाई, खास टोटके आपके जीवन में खुजीयों को बढ़ाता है और मंद बुद्धी आदमी व्यक्ति भी बिद्ध्वान हो सकता है बसंत पंचिमी के दिन सभी बिद्यार्थियों को मा पुरस्वती की अराधना जरूर करनी चाहिए और अगर हम सास्त्रों की माने तो मा सुरस्वती की महिमा से इनकी क्रिपा से मंद बुद्धी भी महा बिद्वान बन जाता है इसलिए बसंत पंचिमी के दिन आप जब मासरोसती की पूजा करें तो अपने तमाम जो आपके किताब हैं, कौपी हैं, पिन हैं मासरोसती को अर्पित करें, पुस्प उस पर अर्पित करें, थोड़े से अक्छद गुलाल अर्पित करें और कलम में मौली धागा बांधियेग इस दिन मा स्रुसती के चर्णों पर गुलाल चढ़ा कर स्वेत वस्त्र या पीले वस्त्र पहन कर मा की आप अराधना करते हैं मा को खास कर पीले फल का भोग लगाने का विधान है वैसे आप चाहें तो घर में खीर मालकुए को बना कर भी भोग लगा सकते हैं क्योंकि स्वरसदी पूजा जिस दिन भगवान सिव का तिलकोत सब भी मनाया जाता है भगवान सिव का जब सिवात्री में बिवा होगा तो तिलक चड़ी जो होता है वो स्वरसदी पूजा की दिन होता है इसलिए इस दिन अच्छे अच्छे पगवान खाये जाते हैं और यहीं से जो अभीर गुलाल है उसका पूजा यहां से ही खेलना सुरू हो जाता है तो इस दिन मखीर में केसर डाल कर या फिर माल पुआ बना कर भोग लगाएं और फिर खाये तो जीवन में ज्यान बढ़ता है मासरोसदी के धेर सारे मंत्र है अब वह मंत्र ओम एंग रिंकलिंग महा सरस्वत्य नमहा दूसरा मंत्र है ओम सरस्वत्य नमहा और यह मंत्र जो है न आप अगर जब करें तो आपका दिमाग तेज होता है जो बिद्यारती है न उनको जरूर जपना चाहिए आपकी बुद्धी तेज होगी आपका ज्यान बढ़ेगा आपका यस बढ़ेगा पढ़ा हुआ आसानी से याद होगा कई बार क्या होता है बचों को लगता है मंत्र जपना बहुत भारी काम है तब आप गायतरी मंत्र भी जब कर सकते हैं क्योंकि गायतरी मंत्र महा मंत्र है तो बसंद पंचिवी के दिन मासरसती को बेसन यानि पीली चीजों से बनीवी मिठाई बुंदी के लड़ू भिया परपित कर सकते हैं अब इस दिन पढ़ाई में सफलता के लिए मासरसती को आप छोटे छोटे परियोग कीजिएगा चलिए हम सुरुआत करते हैं सबसे पहला है परियोग बसंद पंचिमी के दिन अगर आप चाहते हैं कि पढ़ाई में आप खूब सफलता प्रात करें जीबन में खूब उन्नती करें तब मासरसती पर हल्दी अरपित करें उनके चर्णों में दो हल्दी की गाठ अरपित करें या एक ही अरपित करें अगर हल्दी के गाठ नहीं है तो पॉडर बाली हल्दी भी थोड़ी सी अर्पित कर सकते है फिर उस हल्दी के सहारे आप अपने पुस्तक पर कॉपी पर लिखिए एंग क्या है मा सुरस्वती का बीज मंत्र है इस मंत्र को लिखिए एक और प्रियोग हम आपके साथ साजा करेंगे देखिए चुकी बसंद पंचमी के दिन से अगर आप एक छोटा सा प्रियोग करते हैं तो आपका ग्यान और धन दोनों बढ़ता है क्या करेंगे आप केसर आपके घर में होगा थोड़ा सा केसर ले ले अब इससे चांदी के किसी भी आप नई बस्तू के सहारे बच्चों के जीप पर एंग लिखें ज्यान बढ़ेगा थन बढ़ेगा याद रखिए एंग और केसर से बच्चों को तिलग भी लगाए अब खुद भी लगाईए आप अब ये तो थी सिंपल प्रियोग एंग होए मा सरसती का बीज मंतर अब कई बार क्या होता है थोड़ा वानी दोस होता है आप बड़े हैं बच्चे हैं किसी का भी हो सकता है उनकी वानी या फिर हकला कर बोलते हैं या कुछ भी बोलते हैं लोगों को बुरा लग जाता है या कुछ ज़्यादा ही सच बोलते हैं अब बानी में मधुरता लाने के लिए मास रोसती को एक बरतर में थोड़ा सा सहद का भोग लगाईए और या आप चाहे तो पूरी बॉटल ही लगा सकते हैं फिर सबसे पहले आप रोज सुबर जब पर्थम आहार होगा उस सहद को थोड़ा सा गरहन करके दिन की सुरुआत क तो वानी की सकती बढ़ेगी तो यह सिंपल प्रियोग है पर जीवन में इसके बहुत ज्यादा आपको सुफल देखने को मिलेंगे बसंद पंचिमी के दिन मोर पंख का भी पिसेस प्रियोग होता है जो बच्चे है स्कूल कॉलेज जाते हैं जो बिद्यार्थी हैं उनको ब लंबा बहुत लंबा डंठल है तो उसमें हर जगा मोर पंख की पंख कुड़ी होती है थोड़ा थोड़ा तोड़कर किताब कॉपी में रख दें इससे बच्चों का ग्यान बढ़ेगा किसी तरह की कोई बाधाय नहीं आएगी तमाम परिसानियों से आपके बच्चे सुरक करें तो आपका जीवन खुशियों से बढ़ जाता है अगर आप प्रेम में सफलता चाहते हैं तो बसंद पंचिमी के दिन किसी भी भगवान स्रीकृष्णी के मंदिर में बासुरी और पान का पत्तार पित करें तो जीवन में प्रेम बढ़ेगा खुशी बढ़ेगी तो य में पूजा करें तो सरवत्तम होगा वैसे पूरा दिन आप कभी भी पूजा कर सकते हैं अब एक छोटा सा और काम कीजिए देखिए इस दिन आप अपने लब को चुकि रती और कामडियं पी पुजा इस दिन होती है भगवान स्रिहरी मा लक्ष्णी की भी पूजा होती है तो आप अपने लब को जीवन साथी को लाल गुलाबी या पीले रंग का वस्तू पहार में दे तो बहुत सर्वोत्तम होगा प्रेम बढ़ेगा। अगर बिभाईत इस्तरिया हैं तो वो लाल या पीली चूरी धारी इनकरें तो जादा अच्छा रहेगा। इस दिन बसंद पंचमी के दिन को प्रेम का भी दिन गहते हैं तो आप हस्ता हुआ मुस्कुराता हुआ फोटो सेशन कराएं अपनों के साथ खुसियां बढ़ेंगी जीवन में और जहां खुसी होती है मा सरसती, मा लक्षमी हर कोई वही होते हैं तो बसंद पंचमी के दिन च द्धन की कमी नहीं होगी दूसरी बात इस दिन मीठे चावल मीठे पीले चावल बनाकर मा स्रुसती को भोग लगाईए और प्रसाथ के रूप में सब को दीजिए खासकर छोटी कन्याओं को दीजिए जीवन में खुसियां बढ़ती चली जाएंगी पीले मीठे चावल कर भोग लगाने का और खाने खिलाने का विधान है वैसे तो बच्चों को इस दिन माताएं जो खासकर मा हैं वो बच्चों को कलाई में कलावा जरूर बांधियेगा क्योंकि ऐसे करने से आपके बच्ची की सुरक्षा होगी चारों दिसाओं से और एकागरता की कमी भी पर बिदालेंगे दनी बाद